क्या Steve Smith England के बैज़बॉल टेक्निक को चैलेंज दिए? वेल गाइस, आप लोगों को पता ही होगा कि wtcfinal के बाद ashes टेस्ट सीरीज चालू होने वाला है, जो कि इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक बहुत ही बड़ा सीरीज होता है। एंड इस बार फैंस बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है ये देखने के लिए कि इंग्लैंड का जो बैज़बॉल टेक्निक है वो ऑस्ट्रेलियन फास्ट बॉलर्स के अगेंस्ट कैसे काम करता है। If you don't know Bazball approach क्या होता है, तो it's basically a positive approach of batting, जहां पर टेस्ट मैच में भी एक हाई रन रेट मेंटेन करने की कोशिश की जाती है। जब से इंग्लैंड ये अप्रोच को लाए, they have been very successful. वो 11 आउट ऑफ 13 टेस्ट मैचेस जीते हैं एंड उनके ये सारे टेस्ट मैचेस का एवरेज रन रेट रहा है 4.76, which is very very high according to the test standards. But yeah, now coming back to the point, क्या इंग्लैंड के बैट्समैन ये ऑस्ट्रेलियन फास्ट बॉलर्स के अगेंस्ट कर पाएंगे? वेल, ऐसा ही सिमिलर सवाल Steve Smith उठाए। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा, I have enjoyed England's Bazball approach and they have been successful with it, but they haven't faced the Australian bowling attack, so we'll see how it goes. So yeah guys, आपको क्या लगता है, क्या इंग्लैंड का ये अप्रोच सक्सेसफुल रहेगा या नहीं? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना।